Hello everyone, my name is Sunil Shinde, welcome to magical world Shinde's chemistry techniques. चलिए अब हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे प्रोटीन्स। प्रोटीन्स पूरा कवर करने की कोशिश करेंगे आज के लेक्चर में। ओके, तो देखिए अभी ग्रीक वर्ड प्रोटियोज, प्रोटियोज का मीनिंग होता है प्राइम और फर्स्ट, या फिर हो सकता है और प्राइम इंपॉर्टेंस, ये मीनिंग है, ये ग्रीक वर्ड है। प्रोटीन की डेफिनेशन क्या है? प्रोटीन्स आर पॉलीअमाइड। पॉलीअमाइड मतलब सी ओ एन एच लिंकेज को बोलते हैं polyamide, and which are high molecular weight polymers of the monomers. Monomer units are alpha amino acid. ये मोनोमर यूनिट्स है। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि पॉलीमर्स का मतलब <clears throat> प्रोटीन्स का मोनोमेरिक यूनिट क्या है, सॉरी हाँ, प्रोटीन का मोनोमेरिक यूनिट क्या है, तो अल्फा अमाइनो एसिड। तो मोनोमर पूछ सकते हैं कि प्रोटीन का मोनोमर क्या है, तो अल्फा अमाइनो एसिड, क्योंकि जो प्रोटीन्स होते हैं ये नेचुरल पॉलीमर्स है, अपनी पूरी बॉडी प्रोटीन की ही बनी है करीब करीब। ओके, तो अगर आपने प्रोटीन को हाइड्रो, प्रोटीन का आपने हाइड्रोलिसिस कर दिया तो आपको मिलेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्या मिलेंगे, अल्फा अमाइनो एसिड्स, या फिर large number of alpha amino acid, ऐसा बोल सकते हैं उसको, ठीक है ना। तो अभी अल्फा अमाइनो एसिड नेक्स्ट जो टर्म बहुत इंपॉर्टेंट वो अल्फा अमाइनो एसिड है, तो उसकी डेफिनेशन देख लीजिए। अल्फा अमाइनो एसिड ऐसा होता है, देखिए जहाँ पर हमने ऐसा लिखा है, यहाँ पर R C H C O O H और यहाँ पे एन एच टू, ये है आपका अल्फा अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर। तो इसमें क्या होता है, देखो ये फंक्शन फर्स्ट करिए, अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन से हाइड कार, हाइड, मतलब अल्फा कार्बन से अटैच रहेगा आपका अमाइनो एसिड, इसलिए इसको अल्फा अमाइनो एसिड बोलते हैं, अल्फा अमाइनो एसिड, बराबर है कि नहीं। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि alpha amino acids are carboxylic acids having an amino group बोला है and bonded to the alpha carbon and that is the carbon atom next to carboxyl group हो गया। ये आसान है। मीन्स अल्फा अमाइनो एसिड में दो फंक्शन ग्रुप होंगे, एक होंगे आपका कार्बोक्सिल ग्रुप और दूसरा होगा एन एच टू ग्रुप, ये दो फंक्शन ग्रुप इसके अंदर होते हैं, ठीक है। चलिए इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट डाउन क्या करना है कर लीजिए, ले लीजिए। ओके, अब देखते हैं यहाँ पर alpha, all alpha amino acids are optical active होंगे सभी, लेकिन किसको छोड़कर, एक्सेप्ट ग्लाइसिन, ग्लाइसिन को छोड़कर बाकी सारे alpha amino acids optically active होंगे, ये आपको ध्यान रखना है, एमसीक्यूज में आता है। फिर alpha amino acid exist in D और एल फॉर्म दोनों में कर सकता है एग्जिस्ट, जैसे अपन ने अभी ये बनाया अल्फा अमाइनो एसिड, तो अगर इसका N H two, alpha amino acid का जो एन एच टू अगर आपका कहाँ पर है, राइट हैंड साइड, तो डी, और अगर एन एच टू आपका लेफ्ट हैंड साइड है तो एल, ऐसा लेफ्ट हैंड है तो एल, देख लीजिए ये एक दूसरे के आइसोमर बोल सकते हैं। डी और डी और एल कॉन्फ़िगरेशन, ये आपको कॉन्फ़िगरेशन है, कैपिटल डी कैपिटल, कल भी बताया था मैंने, capital D capital L configuration होता है, स्मॉल डी और कैप, स्मॉल डी और स्मॉल एल जो होता है वो क्या होता है आपका, ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, मतलब कि वो लिवो और डेक्स्ट्रो फॉर्म होते हैं वो, ठीक है ना। चलिए इतना स्क्रीनशॉट लीजिए या फिर नोट डाउन कर लीजिए जैसा आपको करना है।
ओके, अब देखते हैं अल्फा अमीनो एसिड तीन टाइप के होते हैं, न्यूट्रल, एसिडिक और बेसिक होते हैं। तो पहले मैं न्यूट्रल के एग्जाम्पल है, न्यूट्रल अल्फा अमीनो एसिड, ये टोटल 15 है, उसमें अभी मैंने 9 लिखे हुए और बाकी बाकी बताता हूँ आपको मैं। तो यहाँ पे नेम लिखे उनके, फिर यहाँ पे आर जो रहता है आपका, जो अल्फा अमीनो एसिड होता है ना, आपका अल्फा अमीनो एसिड जो आर होगा, आर यहाँ पे सी एच, यहाँ पे होगा सी ओ ओ एच और यहाँ पे आर। तो यहाँ पर अभी एन एच टू, ये जो आर है ये, ये, ये आर ये हम लगाने वाले हैं सारे। तो आपके क्या बनते जाएंगे, आप सबको लिखकर प्रैक्टिस करें। इसको एच, जैसे मैंने मान लो मैंने यहाँ पे एच लगा दिया तो ये बन गया आपका क्या, ग्लाइसिन बन गया। ग्लाइसिन ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, ठीक है ना, बाकी सब होता है, इसको छोड़ के बाकी सब ये होते हैं। तो अब देखो यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच करते हैं आर की जगह पे, तो ये बन गया आपका ग्लाइसिन। और उसका 3 लेटर सिंबल होता है जी एल वाई और 1 लेटर सिंबल होता है कैपिटल जी। ये आपको ध्यान रखना है, देख लीजिए क्लियर है कि नहीं, देख लीजिए, ठीक है ना। चलो दिख रहा है ना आपको, चलिए हो गया। अब सेकंड देखते हैं, यहाँ लिखते हैं अल एनिन, तो इसका सी एच थ्री लगा दो यहाँ पर, यहाँ पे आप सी एच थ्री लगा दीजिए आप, इधर बन गया, ये बन गया अल एनिन। और यहाँ पे 3 लेटर का सिंबल होता है ए एल ए और 1 लेटर सिंबल होता है कैपिटल ए, ये याद करने पड़ेंगे आपको। फिर नेक्स्ट है वैलिन, वैलिन में एम ई मतलब तो मिथाइल होता है, मिथाइल 2 बार है, मतलब मिथाइल टेकन ट्वाइस ऐसा बोल रहा है वो। और, अ, फिर इसका सी एच भी लगाना पड़ेगा उसमें, अ, ठीक है ना, मिथाइल के करके सी एच लगाना पड़ेगा आपको, देख लीजिए C H three taken twice C H, ये ऐसा अटैच होगा। तो अब ये एक दो लगा के दिख रहा है, बाकी आप सब देख लीजिए लगाकर। तो अब ये बन जाएगा वैलिन का वी ए एल, 3 लेटर का सिंबल होता है, 3 लेटर सिंबल, और 1 लेटर सिंबल जो होगा वो कैपिटल वी होगा। उसके फिर ल्यूसिन, क्या इसका देखो 2 बार मिथाइल लगाना है, सी एम ई टू मतलब 2 times methyl, C H three taken twice, C H C H two, ये अटैच कर दो आर के जगह पर यहाँ पर, तो आपका बन जाएगा ल्यूसिन, और उसको एल ई यू और कैपिटल एल सिंगल वर्ड। तो ये देखो 3 लेटर का सिंबल और ये सिंगल लेटर का सिंबल, खत्म, याद करने पड़ेंगे। फिर आइसोल्यूसिन, आइसोल्यूसिन में, अ, C H three, C H two, C H और 2 बार आपको यहाँ पे मिथाइल, ये मिथाइल लगाना पड़ेगा इधर ऐसा, एक ही मिथाइल, सॉरी एक ही मिथाइल यहाँ पर, मिथाइल एक ही है, एक ही, इसका मतलब ये मिथाइल यहाँ पर है सी एच थ्री इधर, और वो अटैच रहेगा, एक ही मिथाइल है, ठीक है ना। एम ई मतलब 1 सिंगल मिथाइल, मतलब ऐसा होगा, देखो ये नीचे होगा ऐसा अटैच, ये नीचे ऐसा सी एच थ्री और ये आपका उससे अटैच जाएगा, हो गया। या ऊपर लिखो, नीचे नहीं लिखना आपको तो ऊपर भी लिख सकते हो, ये ऊपर ये यहाँ भी, ये देखो सी एच थ्री ऐसा, ये मतलब है इसका, ठीक है ना, ऐसा। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर एम ई लिख देते हैं लोग, आपकी जो टेक्स्ट बुक का है वही लिख रहा हूँ मैं, मैं आपको समझाना मेरा काम है कैसे करना है इसको। अब इसको 3 लेटर सिंबल है I L E, I L E और कैपिटल I इसका 1 सिंगल वर्ड सिंगल लेटर, अ, मतलब सिंगल लेटर सिंबल बोलते हैं इसको। फिर आएगा एस्पेराजिन, इसका N H two C O N H two लगा दो आर की जगह पर, A S N, N neutral के लिए आ रहा है, ठीक है ना। ऐसे तीन लेटर लेते हैं, first three letter A S P होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे एक और आपके सिलेबस में एस्पेराजिन है करके, ये एस्पेराजिन है और एक आपके इसमें एस्पार्टिक एसिड है, इसलिए वहाँ पे एन, न्यूट्रल के लिए एन लगाते हैं यहाँ पर, ये ध्यान रखना, न्यूट्रल एन। बाकी तीन लेटर का लिया, जब सेम हो जाते हैं ना, दो दो नाम, तीन तीन लेटर सेम हो जाएंगे तब आपको एन लगा, न्यूट्रल में लगाते हैं एन, बाकी भी नहीं लगाते हैं, बाकी वही नाम रहेगा एसिडिक या बेसिक में, ठीक है ना। इसको कैपिटल एन से शो करना है, सिंगल मतलब वन लेटर सिंबल। अब ये ग्लूटामाइन, तो N H two C O C H two C H two, ये याद करने वाले हैं, इसमें जी I N लगा दो और किसका क्यू दिया है, आपको लगा कैपिटल जी होना चाहिए, नहीं कैपिटल जी ऊपर हो चुका है तो यहाँ पे नहीं देंगे वो, तो जो रिपीट होता है उसमें उन्होंने कुछ और दिया हुआ फिर ना। Glutamine N H two C O C H two C H two G I N, इसका क्यू हो गया है तो हो गया अपना serine O H C H two, इसका एस ई आर और कैपिटल एस। फिर ये हमने threonine C H three C H O H, इसको आपके टेक्स्ट बुक सामने लिखा हुआ है ऐसा ओ एच ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है ना, ऐसा लिखा रहेगा इस टाइप से, टी एच आर और टी कर लो, इसको नोट डाउन कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो, जैसा करना है। ओके, अब देखते हैं यहाँ पर इलेवेंथ आगे की जो नाइन्थ तक हमने देख लिया पहले, अब देखते हैं टेंथ है सिस्टीन। सिस्टीन का H S C H two, ये आर के प्लेस पे लगा दो तो आपका बन जाएगा सिस्टीन का स्ट्रक्चर, और उसमें थ्री लेटर सिंबल उसका सी वाई एस और वन लेटर सिंबल है सी। उसके बाद फिर देखते हैं यहाँ पर इलेवेंथ मिथियोनिन, इसको M E S C H two C H two attach कर दो आर के प्लेस पे, आपका बन जाएगा मिथियोनिन, और उसका थ्री लेटर सिंबल है एम ई टी और सिंग वन लेटर सिंबल है कैपिटल एम, याद करना पड़ेगा आपको ये। फिर यहाँ पे लेते हैं twelfth phenyl alanine, phenyl alanine लिया हमने, तो इसको P H C H two लगा दो आर के जगह पर, तो उसका थ्री लेटर सिंबल है पी एच ई और वन लेटर है एफ, ओके, ऐसा करना है। उसके बाद फिर आपका है थर्टीन टायरोसिन, तो ये आपका पैरा पोजीशन में पैरा है, पैरा स्ट्रक्चर ये दोनों वन और फोर पे पैरा, तो इसको लेंगे टी वाई आर, ये थ्री लेटर सिंबल हो गया और वन लेटर हो जाएगा आपका वाई। फिर है ट्रिप्टोफेन, ये पूरा स्ट्रक्चर हो गया, ये, ये पूरा आप इतना पूरा स्ट्रक्चर are के जगह पर लगा तो आपको बन जाएगा ट्रिप्टोफेन, और टी आर पी ये थ्री लेटर सिंबल है और डब्ल्यू उसका वन वर्ड सिंबल है। फिर प्रोलाइन, प्रोलाइन का पूरा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हमने यहाँ पर, कैसे किया, फुल स्ट्रक्चर ड्रॉ आपने यहाँ पर, ये पूरा स्ट्रक्चर, उसमें आर नहीं लगाना, पूरा स्ट्रक्चर बना दिया क्योंकि उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है। और उसको P R O pro three letter symbol और पी जो है वो वन लेटर सिंबल, इतना नो, नोट कर लीजिए या फिर इसका स्क्रीन शॉट निकाल लीजिए। ओके, अब देखते हैं एसिडिक अल्फा अमीनो एसिड्स, इसमें सिर्फ दो एसिडिक, एक है एस्पार्टिक, एस्पार्टिक एसिड, इसमें आपको C O O H C H two लगा देना आर के प्लेस पे तो बन जाएगा एस्पार्टिक एसिड, उसका थ्री लेटर सिंबल है ए एस पी और वन लेटर सिंबल है कैपिटल डी। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट जो 17 है ग्लूटामिक एसिड, तो उसमें कार्बोक्सिल ग्रुप है सी ओ एच और C H two C H two two times है और जी एल यू, और इसका वन लेटर सिंबल है कैपिटल जी। ओके, अब देखते हैं बेसिक अमीनो एसिड इसमें तीन है। एक लाइसिन, लाइसिन में N H two C H two four time है, C H two C H two C H two four time लगाना है स्ट्रेट चेन में। एल वाई एस ये थ्री लेटर सिंबल और कैपिटल के वन लेटर सिंबल है। फिर है अर्जानिन, इसका N H double bond C C H N H two, फिर ये सी एन एच टू मतलब इसके साथ अटैच है इस कार्बन के साथ, फिर एन एन एच फिर सी एच टू इसके साथ अटैच है नीचे, ठीक है ना, ए आर जी और वन लेटर सिंबल है आर। ओके, अब देखते हैं ट्वेंटी हिस्टाडाइन, हिस्टाडाइन का स्ट्रक्चर ये है, ये इसको अटैच करो तो आर के प्लेस पर आपको मिल जाएगा हिस्टाडाइन, और एच आई एस इसका थ्री लेटर सिंबल और कैपिटल एच वन लेटर सिंबल है। कर लीजिए नोट डाउन या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब देखते हैं इसेंशियल अमाइनो एसिड, मतलब कि ऐसे अमाइनो एसिड जो अपने बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते, जिसको हमको डाइट से ऑब्टेन करना पड़ता है। Means the amino acid which can not be synthesize in the body and obtained through our diet are called essential. जो आपको अपने डाइट से मिलते हैं ना, अपने खाने से मिलते हैं, उसको बोलते हैं इसेंशियल अमाइनो एसिड। और टोटल कितने, टेन इसेंशियल अमाइनो एसिड है। उसके नाम लिखे हुए देखो, arginine, histidine, leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan, उसके बाद फिर आपके यहाँ पर है एंड वैलिन। ये टोटल टेन आपके इसेंशियल अमाइनो एसिड्स है, इसके नाम आपको याद कर लेने हैं। स्ट्रक्चर अभी टेबल में दिया हुआ है, जब मैं टेबल बनाया था ना अभी, उस टेबल में उसके स्ट्रक्चर अगर कर सकते हो तो स्ट्रक्चर नेम सब कर लीजिए, three letter symbol, one letter symbol सब कर लेना चाहिए। अभी बहुत टाइम एक कर सकते हैं, अभी थोड़ा थोड़ा पढ़िए हो जाएगा, ठीक है। तो नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब देखते हैं non, non essential amino acids. Okay, देखिए अभी अब ये जो होगा the amino acid which can be synthesize, ये आपके बॉडी के अंदर ही सिंथेसाइज होंगे, इसलिए इसको बोलते हैं non essential, are called non essential amino acids. और देखो ये टोटल कितने होंगे, ten non essential amino acids है आपके इसमें, तो उसके नाम याद कर लीजिए, glycine, glutamine, alanine, glutamic acid, aspartic acid, asparagine, serine, cytosine, tyrosine and proline. ये एग्जाम्पल है किसके, नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड, ये आपके बॉडी में सिंथेसाइज्ड होते हैं। क्लियर है? चलिए अब इसका भी आप नोट डाउन जल्दी कर लीजिए। ओके, अब देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ अल्फा एसिड। तो alpha acids are colourless crystalline solids, बहुत आसान है। They are soluble in water, they have high melting points, बहुत कितना आसान है। तीन मेन पॉइंट याद रखना। अब नेक्स्ट है ज्वेटर आयन क्या होता है अभी, ज्वेटर आयन, ठीक है। अब देखो ये अल्फा एसिड है तो ये क्या करेगा, देखो कार्बोक्सिल ग्रुप यहाँ पे एसिडिक है, कैसा है यहाँ पर, यहाँ पर एसिडिक है, यहाँ पर एसिडिक इन नेचर, क्योंकि ये प्रोटॉन डोनेट करेगा, ये प्रोटॉन डोनेट करेगा और यहाँ पर लोन पेयर है तो ये प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर Base. According to Lowry and Bronsted concept बात कर रहे हैं, तो ये एसिड है, ये बेस है। तो अब यहाँ बन गया आपका ज्विटर आयन। डबल चार्ज आयन को बोलते हैं ज्विटर आयन। एक्वियस सॉल्यूशन भी कहते हैं डबली चार्ज आयन को बोलते हैं क्या, ज्विटर आयन। अब यहाँ पर देखो ये प्रोटॉन डोनर है, उसलिए ये हो जाएगा एसिड यहाँ पर, और ये प्रोटॉन एक्सेप्टर, उसलिए ये हो जाएगा बेसिक। उल्टा पुल्टा है सब है, वो बोलते हैं ज्विटर आयन में एन इसमें कौन सा एसिडिक ग्रुप है और कौन सा बेसिक ग्रुप है, ये आपको ध्यान रखना है। ये बहुत गड़बड़ करता है। यहाँ पे लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट लग रहा है। देखो मैं लिखा है amino acids in their aqueous solution behave like salt due to presence of both acidic and basic groups in the same molecule and such doubly charge ion is called zwitterion, या फिर इसको डायपोलर आयन बोल सकते हैं, या फिर कभी-कभी इनर सॉल्ट भी बोल सकते हैं। इनर सॉल्ट ये एक नया वर्ड है जो आपके टेक्स्ट बुक में नहीं है। ये सब इतना आपको कर लेना है, बहुत सी इजी सी पार्ट है और मैंने बहुत बढ़िया नोट्स बना दिया इसके। चलिए नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब देखो alpha amino acid can exist in different forms, ठीक है ना, depending upon pH of the aqueous solution. मतलब एक्वियस सॉल्यूशन का पीएच पे डिपेंड करेगा कि उसका डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म होगा, पीएच पे डिपेंड करेगा। पीएच अगर चेंज करेंगे तो आपका डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स होगा, ठीक है ना, जिसमें वो डिजॉल्व हो जाता है ना। हमने वाटर लिया, वाटर का पीएच अगर अलग है, किसी का टू है, किसी का थ्री है, किसी का फोर है, किसी का जो भी जैसा भी होगा। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल अब इसके। तो अब देखो यहाँ पर लोन पेयर, देखो ये हमने अमाइनो एसिड बनाया तो ये लोन पेयर, ये क्या आपका अल्फा अमाइनो एसिड है यहाँ पर, ये अल्फा अमाइनो एसिड, ध्यान देना जरा। तो अभी इसमें से देख लीजिए आप, ये लोन पेयर है, ये lone pair can bound to proton, यहाँ से कार्बोक्सिलिक एसिड का ये प्रोटॉन यहाँ से लूज होगा और जाके यहाँ पे अटैच होगा। देखो प्रोटॉन ट्रांसफर, और ये बन गया आपका ज्विटर आयन। ये क्या फॉर्म हो गया आपका zwitterion ion, dipolar ion, inert salt, क्या बोलना है इसको आप बोल सकते हो, ये ऐसा, ठीक है ना, ऐसा ये है। अब मैं पीएच पे दूसरा बताता हूँ, तब तक इसको नोट कर लीजिए आप। ओके, अब देखिए पीएच कैसे चेंज होता है सॉल्यूशन में। देखो अब यहाँ पर ओवरऑल चार्ज पे प्लस वन है, मतलब पॉजिटिव चार्ज है, तो इसका जो पीएच होगा वो लेस देन टू या फिर इक्वल हो सकता है। अब ज्विटर आयन का देखेंगे यहाँ पे कोई चार्ज नहीं, क्योंकि प्लस माइनस है तो नेट चार्ज जीरो हो गया, तो इसका पीएच अप्रॉक्स जीरो होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ओवरऑल चार्ज पे माइनस वन है, इस पर प्लस वन था, इस पर माइनस वन है क्योंकि इस पर चार्ज है, तो इसका पीएच ग्रेटर देन टेन या फिर इक्वल टू टेन हो सकता है। ये थोड़ा सा याद रखना है, पीएच के साथ चेंज हो जाते हैं वैल्यूज की, ठीक है ना। ये डिसोल्यूशन पे डिपेंड करता है। ज्विटर आयन में न्यूट्रल रहेगा, इसमें प्लस वन है, इसमें माइनस वन है, तो ये पीएच याद कर लीजिए, शायद एमसीक्यू में आपको सीईटी में आ सकते हैं, तो कर लीजिए इसको अच्छे से। ओके, अब देखते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, देखिए अल्फा एसिड, यहाँ पे एक लिया मैंने ग्लाइसिन, दूसरा लिया है अलेनिन। तो एक अल्फा एसिड से क्या निकालना है, ओ एच, और दूसरे अल्फा एसिड से एच, ये वाटर निकल गया।
बन गया कंडेंस, कंडेंसेशन हो गया, ये बन गया आपका पेप्टाइड बॉन्ड। अब एक ग्लाइसिन और दूसरे क्या अलेनिन, तो ग्लाइसिन से देखो यहाँ से, यहाँ से हमने क्या कर दिया, I N E निकाल दिया और वो अलेनिन जोड़ दिया, तो ग्लाइसिल अलेनिन नाम आ जाएगा इसका, डाइपेप्टाइड। ये इसको डाइपेप्टाइड बोल सकते हैं, पेप्टाइड क्योंकि दो अमाइनो एसिड से बना है तो डाइपेप्टाइड, तीन से बनाएगा तो ट्राईपेप्टाइड, चार से बनाएगा तो ट्राईपेप्टाइड, सॉरी टेट्रापेप्टाइड, पाँच से बनेगा पेंटा, ऐसा करते करते आपका ये पॉलीपेप्टाइड बन जाएगा ऐसा, ठीक है ना। और इंसुलिन में ये 51 अल्फा अमीनो एसिड पाए जाते हैं ऐसे इंसुलिन में। वो एक एग्जाम्पल थोड़ा याद रखिए, शायद एमसीक्यूज में आ जाए। इंसुलिन में कितने होते हैं अल्फा अमीनो एसिड्स? 51 होते हैं, ऐसा आपको ध्यान रखना है पूरा। तो ये छोटा सा एक पार्ट है, ये फॉर्मेशन ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड बोलना है। तो ये जो लिंकेज है सी ओ एन एच, इसको बोलते हैं पेप्टाइड लिंकेज, ठीक है ना। The linkage by which different alpha amino acids are joint together are called peptide linkage बोलना है इसको। कभी पूछ सकते हैं what, what are peptide linkage, the linkages, ठीक है ना, through which different alpha alpha amino acids are joint together are called, क्या बोलना है इसको, पेप्टाइड या पेप्टाइड लिंकेज बोल सकते हैं, या फिर पेप्टाइड बॉन्ड जो बोलना है बोल दीजिए, ठीक है, कर लीजिए नोट। ओके, अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स, ध्यान देना। तो दो टाइप के प्रोटीन है, ग्लोबुलर है और दूसरा आपका फाइब्रस है। तो पहले ग्लोबुलर डिस्कस करते हैं। अब ग्लोबुलर होता है स्फेरिकल शेप होता है, तो इसमें क्या होता है कि पॉलीपेप्टाइड कॉइल होकर ऐसा राउंड शेप गेन कर लेता है, और ये वाटर सॉल्युबल है, ये ध्यान रखना है आपको। देखो लिखा है molecules of globular protein have spherical shape and this shapes result from from coiling around the polypeptide chains of protein, ऐसे कॉइलिंग हो जाती है इसके अंदर। फिर globular proteins are soluble in water है, तो याद रखना है। इसके एग्जांपल इंसुलिन, एग एल्ब्यूमिन, एग के जो लिक्विड होता है, सीरम एल्ब्यूमिन होगा, उसके अंदर फिर लेग्यूमिन, ठीक है, ये प्रोटीन इन पल्सेस में होता है, ठीक है ना, पल्सेस दालों में होता है ना, उसमें रहता है ये प्रोसेस। ये थोड़ा इतना याद करना, या मतलब ये ज़्यादा याद करने का, इसमें कुछ ज़्यादा समझने वाला पार्ट है नहीं, ये याद करना है, ठीक है ना। अब प्रोटीन का लास्ट पार्ट डिस्कस करेंगे, सेकेंड क्लास टाइप उसका फाइब्रस। तब तक उसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब इस चैप्टर मतलब इस प्रोटीन का लास्ट पार्ट और आज का वीडियो यहाँ पर ख़त्म करूँगा, मतलब स्टॉप करूँगा। फिर अब नेक्स्ट वीडियो में शायद ये चैप्टर ख़त्म। चलिए देखते हैं फाइब्रस प्रोटीन्स। इसमें मॉलिक्यूलर फाइब्रस में क्या होता है, यहाँ पे देखना, देख लीजिए, molecules of fibrous protein have elongated rod, ऐसे लंबे रहेगा shape, and this shape is result in the holding the peptide chain protein parallel to each other, ऐसे पैरेलल रहेगा, मतलब एक, एक पॉलीपेप्टाइड चेन दूसरा पॉलीपेप्टाइड, ऐसा एक रॉड लाइक आएगा, एक फाइबर जैसा स्ट्रक्चर है, इसलिए इसको बोलते हैं फाइब्रस प्रोटीन बोलते हैं। और इसमें याद रखना है कि हाइड्रोजन बॉन्ड और disulphide bonds are responsible for this shape.
ये बॉन्ड प्रेजेंट रहते हैं इसके अंदर। और ग्लोबुलर protein जो रहते हैं are insoluble in water, water में इनसॉल्युबल है ये। इसके एग्जाम कैरेटिन मतलब present in hair, nails, wool में रहता है। और मायोसिन protein ऑफ मसल्स, ये सब याद कर लेना है, कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। बाकी अब यहाँ पर ये वीडियो स्टॉप करता हूँ। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। देखो protein खत्म, अब इसके बाद छोटे छोटे रह गया, एंजाइम्स रह गया आपका, ठीक है ना। एंजाइम्स एक पार्ट है, स्ट्रक्चर नहीं है आपके इसमें, स्ट्रक्चर आपके सिलेबस में हटा दिए हैं अभी पूरे, ठीक है ना। जो ट्वेंटी परसेंट रिड्यूस होना सिलेबस उसमें ये बिल्कुल निकल चुका है, अभी कुछ बचा ही नहीं इसके अंदर ये, तो रिड्यूस कर दिया उसको, कम कर दिया है, ठीक है ना। अब बहुत आसान हो गया है, चैप्टर छोटा है। अब इसका एंजाइम रह गया आपका, न्यूक्लिक एसिड, ये दो ही पार्ट आपके मेन रह गए हैं अभी, खत्म। विटामिन हटा दिया उन्होंने, लिपिड्स हटा दिया पुराने सिलेबस से, और, और फिर ट्वेंटी परसेंट और रिड्यूस हो गया तो और कम हो गया है, जो आपके सिलेबस उसमें से भी कम हो गया अभी और, ठीक है। चलिए, और अपने आप दोस्तों को ज़्यादा से शेयर कीजिए और वीडियो पूरा देखिए, लाइक कीजिए और कुछ समझ आए तो कमेंट्स कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स दीजिए, कुछ सजेशन जो आपको लगते हैं, ठीक है ना, उन सभी का welcome है सजेशन का, जिससे आप लोगों का और मेरा दोनों का इम्प्रूवमेंट हो, ओके। और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल में ये शेयर कीजिए, उनको सब्सक्राइब लगाने, और आज जो देख रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ओके। चलिए बाय।